Jai Hind everyone, मेरा नाम है जतीन और स्वागत है आपका Geo Affairs में। इस G20 summit में चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का ना आना ये काफ़ी महंगा साबित हुआ है चाइना के लिए। मैं आपको बताता हूँ कैसे। हाल ही में G20 summit में Bharat, USA, SAUDI ARAB, UAE और EU यानी EUEROPEON UNION, इन सब ने एक प्रोजेक्ट को लॉन्च किया जिसके बारे में आप सभी जानते हैं, और वो है IMEC, India Middle East यूरोपीय इकोनॉमिक कॉरिडोर। और माना जाता है कि इस कॉरिडोर को प्लान किया गया है भारत के जेम्स बॉन्ड यानी अजीत डोभाल, जो कि प्रेजेंट में भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं। और देखिए, इसको लेकर चाइना बहुत ज़्यादा टेंशन में है, क्योंकि चाइना का जो BRI project है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ये भी कुछ इसी तरह का है और इसको चाइना ने 2013 में लॉन्च किया था। और देखिए, बात यहाँ पर सिर्फ ट्रेड की नहीं है, इसमें बहुत सारे जियो पॉलिटिक मैटर्स और अपने खुद का इन्फ्लुएंस भी शामिल है। और आप न्यूज़ आर्टिकल्स, इंटरनेशनल मीडिया, हर जगह आप देख रहे होंगे कि इस प्रोजेक्ट को लीड कर रहा है USA, और USA का कोई ट्रेड बेनिफिट नहीं है इस कॉरिडोर से, फिर भी अमेरिका इस कॉरिडोर को बनाने के लिए 60 दिन के अंदर सारी फॉर्मेलिटीज़ करने पर जोर दे रहा है। लेकिन USA इतना एक्साइटेड क्यों है इस कॉरिडोर को लेकर? इसका आंसर है डोमिनेंस। अमेरिका इस बात को अच्छे से समझता है कि चाइना एक उभरती हुई पावर है, चाहे वो इकोनॉमिकली देखें या फिर मिलिट्री। और इसी में एक पॉइंट आता है BRI का। अगर चाइना का BRI project सफल हो जाता है, जो कि अभी तक लॉस में दिख रहा है, लेकिन फिर भी अगर BRI project सफल हो जाता है तो ये USA के लिए एक चैलेंजिंग होगा। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए, BRI project से कई सारे कंट्रीज़ कनेक्टेड है और इससे चाइना उन कंट्रीज़ पर अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ा सकता है। और चाइना के इस इन्फ्लुएंस के कारण अमेरिका की जो सॉफ्ट पावर है, उसकी जो दुनिया के सामने जो पोजीशन है, इस पर दाग लग सकता है। और कई जियो पॉलिटिक एनालिस्ट्स कहते हैं कि USA और चाइना के बीच का ट्रेड को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है और अमेरिका कभी नहीं चाहेगा कि चाइना उसको किसी भी तरह बाईपास कर दे, और ये चाइना के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर IMEC corridor develop हो गया तो चाइना का BRI project का क्या होगा? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस होगा IMEC और BRI में। एग्जाम्पल के लिए ले लीजिए टर्की, क्योंकि जो BRI project है इसमें टर्की को शामिल किया गया है, लेकिन IMEC corridor में टर्की को शामिल नहीं किया गया है। तो देखो, बस कंट्रीज़ का फ़र्क है, मकसद एक ही है, कॉन्टिनेंट्स को ट्रेड रूट के ज़रिए जोड़ना। देखिए, अभी तो लग रहा है कि IMEC सफल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और BRI के मुकाबले ये ज़्यादा इफेक्टिव भी है। और ये जितनी भी जानकारी मैं आपको खुद से नहीं कह रहा हूँ, देखो IMEC के बनने के बाद चाइना अमेरिका के बीच लॉजिस्टिक्स और अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए कंपटीशन बढ़ जाएगा। और कई जियोपॉलिटिक थिंकर्स इस बात को मानते हैं। और जहाँ तक रहा भारत का रोल, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है भारत का, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा मार्केट है और इस कॉरिडोर से भारत को, भारत के बिलियंस ऑफ डॉलर बचेंगे। इससे भारत में जॉब्स भी क्रिएट होंगी। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि चाइना भारत का पड़ोसी देश है और IMEC की शुरुआत भी भारत से ही होगी। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए Jai HInd, JAI BHARAT.